बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to AsLearningPoint. कैसे हैं स्टूडेंट्स आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो ये है class10 का Chapter no 4 Partial Fractions और लेक्चर नंबर 50 है। Fraction क्या होती है, Proper Fraction, Rational Fraction क्या है, Improper Fraction क्या है, यह सब चीज़ें जब हम लोग डिस्कस कर लेंगे तो तब हम लोग समझ पाएंगे Partial Fraction के कॉन्सेप्ट को, या जब एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे और जब क्वेश्चंस पे आएंगे तो इतना इजी कॉन्सेप्ट है कि साथ साथ ही आपको जब हम सॉल्व करें होंगे तो समझ में आने लग जाएगा। ये बहुत ही इजी है, थोड़ा सा लेंथी इसका सोल्यूशन हो जाता है, लेकिन वो लेंथी स्टेप्स, स्टेप्स भी कुछ इस तरह के होते हैं कि बहुत ही ईजी होते हैं, मतलब, अ, मुश्किल नहीं है उनमें कुछ भी ऐसा जो आपको लगे कि बहुत ही मुश्किल की बात आ गई है। अच्छा जी, तो इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले या एक्सरसाइज नंबर 4.1 को स्टार्ट करने से पहले हम लोगों ने देख लेना है यहाँ पे कि Fraction क्या है, Rational Fraction क्या है, Proper Fraction क्या है, Improper Fraction क्या है। तो Fraction की डेफिनेशन यहाँ पे लिखी है, the quotient of two numbers और algebraic expressions is called fraction. Quotient दो नंबर्स का या अलजेब्रिक एक्सप्रेशंस का कहलाता है Fraction. अब कोशेंट क्या है? तो जी स्टूडेंट्स, जब हम लोग किसी, कुछ कोई भी दो नंबर है उनको हम इस फॉर्म में लिख लें, लाइक 1 डिवाइड बाई 2। अब ये टू नंबर्स थे, मैंने इनको इस फॉर्म में लिखा, तो ये जो फॉर्म है ये फॉर्म Fraction कहलाती है। और कोशेंट मीन्स इस तरह से लिखा जाए तो ये कोशेंट कहलाता है। अब दो नंबर्स को इस फॉर्म में लिखा जाए या फिर लिखा है अलजेब्रिक एक्सप्रेशन, या फिर कोई अलजेब्रिक एक्सप्रेशन हो like four x plus two divided by three x square, ठीक है, तो four x plus two divide by three, तो इस किस्म की कोई फॉर्म हो या फिर हम लोग कोई इस किस्म की फॉर्म ले लें, अलजेब्रिक एक्सप्रेशन ले रहे हैं ना, तो इस तरह, इस तरह को ले लेंगे x square plus two divided by x minus two, तो ये चीज़ कहलाती है Fraction। ये examples हो गई हैं Fractions की, ठीक है। या फिर हम कोई और एग्जाम्पल ले लेते हैं Fraction की, let's suppose two divide by x plus one या फिर three divide by four x square plus five, तो ये सब examples हैं Fraction की, ठीक है। ये Fraction का हमने पढ़ लिया। अब है Rational Fraction। तो Rational Fraction की डेफिनेशन क्या कहती है, an expression of the form n of x divided by d of x, where n of x and d of x are polynomials in x with real coefficients and d of x is not equals to 0। अब कोई एक्सप्रेशन है इस फॉर्म का, ये भी, ये भी Fraction है, ठीक है ना। जब इस फॉर्म में कोई चीज़ आ जाए तो वो Fraction होती है। अब n of x divide by d of x क्या होंगे, n of x और d of x हैं पॉलिनोमियल्स, ठीक है। n of x और d of x हैं, पॉलिनोमियल्स हैं x में, रियल कोफिशिएंट्स हैं इसके, और d of x जो नीचे वाला टर्म है उसको ज़ीरो के इक्वल नहीं होना चाहिए। तो जब भी किसी भी Fraction के बारे में हम पढ़ते हैं तो हम यही पढ़ते हैं कि उसकी जो नीचे वाली टर्म है वो ज़ीरो के इक्वल ना हो, क्योंकि अगर वो ज़ीरो के इक्वल होगी तो वो Fraction ही ज़ीरो, अनडिफाइंड हो जाएगी, क्योंकि कोई भी नंबर ज़ीरो से डिवाइड हो तो वो एग्जिस्ट नहीं करता है, अनडिफाइंड होता है। तो Rational Fraction क्या है?
दो पॉलिनोमियल्स आपस में इस तरह से डिवाइड हो रहे हों, दो पॉलिनोमियल्स को Fraction के फॉर्म में अगर लिखा जाए तो वो Rational Fraction कहलाता है। लेट्स सपोज हम कोई पॉलिनोमियल्स अगर दो ले लें, जैसे कि मैंने ले लिया कि टू एक्स, ये भी पॉलिनोमियल है, और मैंने ले लिया नीचे एक्स प्लस फाइव, ये भी कोई पॉलिनोमियल है। तो ये चीज़ क्या कहला रही है? ये चीज़ कहला रही है Rational Fraction, ठीक है। ये Rational Fraction की एग्जाम्पल है, ठीक है ना। अच्छा, एक और मैं कोई एग्जाम्पल ले लूँ, मैं ले लेती हूँ four x divided by x plus two into x minus one. तो ये मैंने एक और कोई एग्जाम्पल ले ली, तो ये भी क्या है? ये भी Rational Fraction है। तो बेसिकली Fraction Rational Fraction में डिफरेंस क्या है? Fraction वो है जो क्वोशेंट में हम दो नंबर्स को या अलजेब्रिक एक्सप्रेशन को लिख लें, one by two, four by five, seven by five, x square plus two divide by x minus two, ये Fractions की examples होंगे। Rational Fraction में क्या कंडीशन आ गई है कि पॉलिनोमियल्स आपस में डिवाइड हो रहे हों तो वो Rational Fraction कहलाएगी। डेफिनेशन में ये बात आ रही है ना कि n of x divided by d of x की फॉर्म में चीज़ हो, और एन ऑफ एक्स और डी ऑफ एक्स क्या है, वो दोनों पॉलिनोमियल्स हैं, और d of x not equals to zero है, ठीक है। तो वो चीज़ कहलाती है Rational Fraction. तो ये Rational Fraction की examples हमने ले ली। अब आगे है Proper Fraction। तो स्टूडेंट्स Proper Fraction क्या है? तो Proper Fraction की डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। A rational fraction n of x divided by d of x. अब एक rational fraction n of x divided by d of x हमने ले लिया है, Rational Fraction में से Proper Fraction निकली है, ठीक है। तो Rational Fraction ले ली हमने एक n of x divided by d of x और d of x not equals to zero, ठीक है। इज कॉल्ड Proper Fraction, वो कहलाएगी Proper Fraction इफ अगर the degree of the polynomial n of x is in the numerator is less than the degree of the polynomial d of x in the denominator. तो ये डेफिनेशन क्या कह रही है स्टूडेंट्स कि n of x divide by d of x कोई भी हमारे पास Rational Fraction है और वो Rational Fraction Proper Fraction तब कहलाएगी अगर डिग्री जो है ऊपर वाले पॉलिनोमियल की जो डिग्री है, मतलब ऊपर एन ऑफ एक्स है ना न्यूमरेटर में, न्यूमरेटर में एन ऑफ एक्स है ना, तो अगर उसकी डिग्री छोटी है डी ऑफ एक्स के पॉलिनोमियल की डिग्री से तो आ, वो Proper Fraction है, ठीक है। आसान लफ्ज़ों में अगर मैं आपको बताऊं तो जो ऊपर वाला नंबर है उसके साथ जो वेरिएबल होगा उसकी पावर छोटी होने चाहिए नीचे वाले पॉलिनोमियल की हाईएस्ट पावर से, ठीक है। अगर और दूसरे लफ्ज़ों में बताऊं तो फिर ऊपर जो वेरिएबल स्टूडेंट्स गिवन होगा उसके ऊपर जो पावर होगी वो नीचे वाला जो नंबर है उसकी पावर से छोटी होनी चाहिए। जैसे कि देखिए ना, नीचे पावर वन बनती है ना तो ऊपर कोई भी पावर नहीं है, कोई भी वेरिएबल नहीं है। अब ऊपर यहाँ पे पावर जो है वो x है, x की पावर वन है तो नीचे x की पावर टू है, तो नीचे वाले की पावर बड़ी हो ऊपर वाले से, जब नीचे वाले की पावर बड़ी होगी तो वो Proper Fraction है। बस हिंट याद रख लें। क्या हिंट है Proper Fraction का स्टूडेंट्स कि नीचे वाला जो हमारे पास नंबर है, मतलब डिनोमिनेटर जो है, न्यूमरेटर क्या है, न्यूमरेटर हमारे पास एन ऑफ एक्स है, डिनोमिनेटर क्या है? डिनोमिनेटर डी ऑफ एक्स है, तो ऊपर वाले नंबर का जो पावर है वो नीचे वाले नंबर की पावर से छोटी हो। इस तरह याद रख लें या फिर ऐसे याद रख लें कि सिर्फ नीचे वाली पावर बड़ी हो, नीचे वाली पावर नंबर की बड़ी हो, ऊपर जो मर्जी हो लेकिन ऊपर वाले से नीचे वाले की पावर बड़ी हो हमेशा। जैसे कि हमारे पास अगर ऊपर थ्री ऑफ एक्स है तो नीचे हमने कोई बड़ा ही वेरिएबल की पावर होना चाहिए, four x square plus five हो जाए, नीचे वाली पावर बड़ी हुई है। अगर ऊपर सेवन पावर है तो नीचे लाजमी तौर पे बड़ी पावर होनी चाहिए, हमने ट्वेल्व पावर ले ली, तो ये चीज़ Proper Fraction कहलाएगी। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये तो हमने पढ़ लिया Proper Fraction को। अब नेक्स्ट जो अ, हमारे पास टॉपिक है, अ, जो अ, अ, इसी तरह से डेफिनेशन है, वो है Improper Fraction की। तो Improper Fraction की डेफिनेशन क्या है वो भी हम लिख लेते हैं। ऐसे करते हैं कि लेफ्ट साइड पे लिख लेते हैं Improper Fraction की डेफिनेशन को, यहाँ पे लिख लेते हैं Improper Fraction, Improper Fraction. तो Proper Fraction तो पढ़ ली हमने कि नीचे नंबर जो होता है, नीचे वाला जो पॉलिनोमियल है उसकी पावर जो है वो बड़े ऊपर वाले पॉलिनोमियल से बड़ी हो हमेशा। तो Improper Fraction में क्या होगा, इसकी डेफिनेशन लिख लेते हैं कि आ Rational Fraction, जो डेफिनेशन इसकी थी उसी किस्म की इस मिलती जुलती इम्प्रॉपर की होगी, थोड़ा सा डिफरेंस होगा। A rational fraction n of x divided by d of x, d of x is not equals to 0, d of x को 0 के इक्वल नहीं होना चाहिए। अच्छा, अब ये is called an improper fraction, ये Improper Fraction कहलाएगा। Is called improper fraction if degree of the polynomial, if degree of the polynomial n of x in the numerator, in the numerator is less than, is greater, sorry, is greater, वो मैं उसकी डेफिनेशन पढ़ी थी Proper की, is greater than, is greater or equal to the degree, to the degree of the polynomial d of x फॉर एग्जांपल, तो examples भी इसकी लिख लेंगे। तो जी Improper Fraction की डेफिनेशन क्या है students? Improper fraction, a rational fraction n of x divided by d of x where d of x is not equals to 0 is called improper fraction. ये improper fraction तब कहलाएगी if degree of the polynomial n of x is in the numerator is greater. अब अगर ऊपर वाले पॉलिनोमियल की पावर ग्रेटर हो जाएगी या नीचे वाले के बराबर हो जाएगी तो वो Improper Fraction कहलाएगी, ठीक है, तो वो Improper Fraction कहलाएगी। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मेरे पास इस टाइप का कोई आ गया Fraction आ गया है, तो अब ये फाइव एक्स ऊपर वाले की पावर भी वन, नीचे वाले की पावर भी वन, तो ऊपर और नीचे वाले नंबर्स की पावर सेम हो गई है, तो वो Improper Fraction हो गई है। अगर ये चीज़ हो five x divide by, five x divide by two, तो ये मेरे पास कहलाती है Proper Fraction, राइट, ये कहलाएगी Proper Fraction। लेकिन, लेकिन अगर ऊपर भी टू आ जाए या ऊपर आ जाए थ्री या टू आ जाए तो वो Improper Fraction है, क्योंकि अब न्यूमरेटर में जो पॉलिनोमियल है उसकी डिग्री हाईएस्ट नीचे वाले मतलब डिनोमिनेटर की डिग्री से, राइट। तो ये Improper Fraction की एग्जांपल हो गई है। एक और अगर कोई एग्जांपल ले लें Improper Fraction की, तो वो हम इस तरह से ले सकते हैं कि three x square plus seven divided by x square plus two x plus one, तो ये भी Improper Fraction क्योंकि हाईएस्ट डिग्री जो है दोनों की सेम सेम हो गई। या फिर अगर कोई और एग्जांपल ले लूँ मैं, थ्री एक्स की पावर फोर या एट एक्स की power four divided by x square plus five, तो ये जो मेरे पास वेरिएबल है ये, सॉरी ये जो मेरे पास Fraction है ये भी Improper Fraction की एग्जांपल है, ठीक है ना। तो स्टूडेंट समझ में आ रही है ना मैं क्या कह रही हूँ? Improper Fraction क्या है? जब ऊपर जो न्यूमरेटर है उसके पॉलिनोमियल की पावर ग्रेटर हो नीचे वाले पॉलिनोमियल की पावर से, तो वो Improper Fraction बन जाएगी। अगर इसके उलट काम हो जाए, Proper Fraction अगर आपको समझ आ गया ना, तो Proper Fraction के उलट अगर कोई काम हो जाए तो वो फिर हमारे पास Improper Fraction होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो उम्मीद है आपको Proper Fraction Improper Fraction का जो कंसेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। मैंने आपको आ, पूरी कोशिश की है कि आसान से आसान लफ्ज़ों में ये कॉन्सेप्ट दे सकूँ Proper Improper Fraction का, क्योंकि आगे एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे तो उनमें Proper Fractions और Improper Fractions के साथ हमने काम करना है। तो बहुत ईजी कॉन्सेप्ट है, आपको अगर समझ में नहीं आया तो आप वीडियो को स्टार्ट से लेकर दोबारा एंड तक देखिए और कंप्लीट देखिए, ताकि कोई स्टेप आपसे मिस ना हो, कोई बात या कोई पॉइंट मिस ना हो कि आपको समझ ना आ सके चीज़। तो आपके कॉन्सेप्ट को मजबूत करने के लिए मैं एक एक्टिविटी करवा लेती हूँ आपसे। हम ऐसे करते हैं कि मैं कुछ Rational Fractions लिखती हूँ बोर्ड पर और मैं फिर बताती जाऊँगी साथ साथ कि इनमें से कौन सी Proper Fraction है, कौन सी Improper Fraction है, और आपने भी मुझे comment section में लाजमी कमेंट करके बताना है कि कौन सा Proper Fraction था और कौन सा Improper Fraction। मेरा आंसर देखने से पहले ही आपने बता देना, ठीक है। तो लेकिन अगर समझ नहीं आती तो फिर मैं तो सॉल्व कर ही रही हूँ ना, तो वहाँ से आप समझ लीजिएगा। तो चलिए जी हम एक्टिविटी स्टार्ट करते हैं अपनी।
तो जी स्टूडेंट्स ये देखिए लेफ़्ट साइड से मैंने बोर्ड रब किया है और यहाँ पे मैंने कुछ Rational Fractions को लिख लिया है, ठीक है। और ये Rational Fractions मैंने इसलिए लिखी हैं ताकि इन Fractions में से हम आइडेंटिफाई कर सकें कि कौन सी Proper Fraction है, कौन सी Improper Fraction है। तो Proper Fraction वाली साइड मैंने बोर्ड पर से रब नहीं की, वो लिखी हुई है, तो आपके लिए तो बहुत ही आसान है, देख के ही आंसर बता देना। लेकिन मैं आपको कुछ examples देना चाहती थी, कुछ सेल्फ एक्टिविटी करवाना चाहती थी, तो इसलिए मैंने ये examples ले लिए हैं। तो आइए आइडेंटिफाई करते हैं। तो सबसे पहले फर्स्ट जो है क्या है, two divided by x plus one. तो देखिए ये Proper Fraction है, एक तो यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि Proper Fraction है। दूसरा क्या डेफिनेशन कहती थी Proper Fraction की कि जो डिग्री है पॉलिनोमियल की न्यूमरेटर में वो लेस हो डिनोमिनेटर से, तो ऊपर कोई डिग्री ही नहीं है, कोई पावर ही नहीं है, तो नीचे वाले की पावर वन है, तो ये इस तरह से Proper Fraction है, Proper Fraction, ठीक है, क्योंकि नीचे वाले की पावर वेरिएबल की या पॉलिनोमियल की ज़्यादा हो तो ज़्यादा ही है, क्योंकि ऊपर तो कोई है ही नहीं, तो नीचे ही है, तो फिर वो ज़्यादा ही हो गया, तो ये Proper Fraction. अब सेकंड पार्ट है six x four divide by x cube plus one. तो Proper Fraction की डेफिनेशन कहती थी कि जो न्यूमरेटर है is less than the degree of the polynomial in denominator, वो लेस हो, न्यूमरेटर जो है ऊपर वाला होता है ना, तो न्यूमरेटर जो है वो लेस हो, ऊपर वाला न्यूमरेटर होता है, नीचे वाला डिनोमिनेटर होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ऊपर वाला जो है उसकी पावर लेस हो नीचे वाले से, लेकिन इसकी तो ज़्यादा है, तो ये Proper Fraction तो ना हुई, तो कौन सी हुई, ये होगी Improper Fraction, ठीक है, ये होगी Improper Fraction. इसको हम डिफरेंट कलर से लिख लेते हैं डिफ्रेंशिएट करने के लिए। तो ये Improper Fraction की एग्जाम्पल हो गई, राइट। अब नेक्स्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं, five x divide by x plus five. तो स्टूडेंट्स ये एग्जांपल देखें तो इसमें क्या हो गया, अब इसमें ऊपर वाला जो न्यूमरेटर का जो पॉलिनोमियल है उसकी पावर और नीचे वाले की पावर सेम हो गई है। तो जब दोनों पावर सेम आ जाए तब भी Improper Fraction ही होता है, क्योंकि Improper Fraction की डेफिनेशन ही ये थी कि या इक्वल हो या फिर ऊपर वाले की पावर जो है वो ज़्यादा हो, न्यूमरेटर की पावर ज़्यादा हो तो Improper Fraction कहलाता है। अब फोर्थ देख लेते हैं, three x square divide by x की पावर फोर प्लस एट। तो स्टूडेंट्स ऊपर वाले पावर नीचे वाली पावर से छोटी है ना, ऊपर टू है पावर नीचे फोर है, तो न्यूमरेटर की पावर लेस देन होगी डिग्री से डिनोमिनेटर के पॉलिनोमियल की, तो ये हमारे पास Proper Fraction की एग्जांपल होगी। ठीक हो गया, ये Proper Fraction होगी। अब लास्ट है three x square plus two x divided by x square plus seven x plus two. तो स्टूडेंट्स हाईएस्ट पावर ऊपर टू है, नीचे भी हाईएस्ट पावर टू है, तो जब पावर्स पॉलिनोमियल की पॉलिनोमियल की पावर्स न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम हो जाएं या न्यूमरेटर की पावर ग्रेटर हो जाए तो वो Improper Fraction की एग्जांपल थी, डेफिनेशन थी, तो ये Improper Fraction होगी।
तो यहाँ हमने इम्प्रॉपर लिख दिया। तो स्टूडेंट्स देख लें कि Proper Fraction कैसी होती है, Improper Fraction कैसी होती है, मैंने आपको समझा दिया है। तो उम्मीद है स्टूडेंट्स आपको Proper Fraction, Improper Fraction का जो कॉन्सेप्ट है वो समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी आपको अगर कोई भी कन्फ्यूजन है, कोई बात समझ में नहीं आई या कोई स्टेप या ऐसा कर दिया जो समझ ना आया हो, कोई पॉइंट मैंने ऐसा बता दिया हो जो आप कंफ्यूज कर रहा हो आपको, तो आप comment section पर लाजमी पूछें, ठीक है। आपको आपके कमेंट का आंसर किया जाएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को साथ ही साथ सब्सक्राइब भी कर लें ताकि आने वाले हर न्यू लेक्चर का, हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक टाइम पर पहुंच जाए। और वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक भी करें, अपने फ्रेंड्स, क्लास फेलोज सबके साथ शेयर भी करें ताकि उन तक भी ये कंटेंट पहुंच जाए। अगर उनको हेल्प चाहिए इन टॉपिक्स पे तो उनकी भी हेल्प हो जाए। अब मैं आऊँगी नेक्स्ट लेक्चर के साथ जिसमें हम लोग एक्सरसाइज नंबर 4.1 को स्टार्ट करेंगे और Partial Fraction का कॉन्सेप्ट जो है वो क्वेश्चंस के साथ साथ क्लियर करके समझेंगे और वो Lecture51 होगा। तो जी नेक्स्ट लेक्चर आने तक के लिए अल्लाह हाफिज़।